हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं Carrer Mitra के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों यहाँ पर हम लोग कवर अप कर रहे हैं Geography के क्वेश्चंस को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए। अभी ये जो हमारे क्वेश्चंस हैं ये आपके सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं है, सारे के सारे नए क्वेश्चन हैं ऑलमोस्ट। अब इसमें हमारी कोशिश ये है कि जितने क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कवर अप कर सकें, जिसमें आपका पूरा एनसीईआरटी कवर अप हो जाए, स्टैंडर्ड बुक्स लाइक अगर महेश वर्णवाल की बात करें, माजिद हुसैन की बात करें, वो सब कुछ पॉइंट्स जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, समीक्षा अधिकारी में, PCS में या फिर बीईओ में, वो सब कुछ यहाँ पर हम लोग कवर अप कर लें। किसी अगर आप क्लास सी की बात करें, क्लास सी के एग्जामिनेशंस की, उसकी आप प्रिपरेशन करो तो वहाँ पर भी उतना ही आपका ये पूरा सेशन यूज़फुल रहेगा। बाकी एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों से ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप लोग Telegram Channel को हमारे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप लोग समीक्षा अधिकारी के लिए तैयारी कर रहे हैं, डेली बेसिस पर रात 10 बजे एक हमारा वहाँ पर लाइव क्विज चलता है, जिसमें आपसे क्वेश्चंस जो हैं आपको दिए जाते हैं। ऑलमोस्ट 40 से 50 क्वेश्चंस का वो सेशन रहता है, जिसमें करंट अफेयर, हिस्ट्री, Geography और इस टाइम पर आ, हिंदी, ये चार सेक्शन जो हैं वो चल रहे हैं। सो जल्दी से उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। डेली बेस पर पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाता है और उसमें स्पेसिफिकली जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उस पर बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं और विद एक्सप्लेनेशन रहते हैं। उसका पीडीएफ भी डेली बेस पर प्रोवाइड किया जाता है, जिसके लिए आपको मात्र एक सौ उनचास रुपये का पेमेंट करना है और that is very very nominal, उतना तो एटलीस्ट कोई भी कर सकता है। और फीस रखने का रीज़न सिर्फ इतना सा है कि उसमें जितने भी स्टूडेंट्स जो हैं पार्टिसिपेट करें वो सारे के सारे सीरियस एस्पिरेंट्स हों। बहुत बढ़िया तरीके से वो ग्रुप चल रहा है, अभी ऑलमोस्ट एक महीना हो गया उसको चलते हुए। सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी उसको ज्वाइन करिए, क्योंकि अब जो आपका समीक्षा अधिकारी के पेपर है बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। ठीक है, सो आइए शुरू करते हैं अब आज के अपने सेशन को और देखते हैं यहाँ पर कौन कौन से क्वेश्चन हैं। हर एक क्वेश्चन को खुद से लगाने की कोशिश भी यहाँ पर करते रहिएगा। सो यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई जो पहाड़ियाँ हैं इसमें से इनका सही अनुक्रम कौन सा है। मतलब आपको नॉर्थ टू साउथ अगर हम चलेंगे तब उसमें कौन कौन सी पहाड़ियाँ पड़ेंगी आपको ये बताना है। सो, इसमें सबसे पहले जो पड़ेगी वो है आपकी नल्ला मलाई पहाड़ियाँ, उसके बाद जवादी पहाड़ियाँ, उसके बाद नीलगिरी हिल्स, उसके बाद आएगी आपकी अन्नामलाई पहाड़ियाँ। अब यहाँ पर कमेंट सेक्शन में आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, जो भी बताएगा नेक्स्ट वीडियो में मैं सबसे पहले उसका नाम यहाँ पर अनाउंस करूँगा। ये जो पहाड़ियाँ हैं ये कौन कौन से स्टेट में पड़ती हैं, कौन कौन से राज्य में पड़ती हैं, ये ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आप बता सकें तो इनका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो भी ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बट शर्त इतनी सी है, कहीं सर्च मत करिएगा, ये सिर्फ अपने दिमाग में सर्च करिए कि क्या आपको ये चीज़ पता है कि नहीं पता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है क्या? विंध्य पर्वत है, सतपुड़ा रेंजेस हैं, राजमहल पहाड़ियां हैं। तो इसमें अगर हम देखें इन तीन ऑप्शंस की ही बात करें तो सतपुड़ा रेंजेस जो हैं ये लोकेटेड हैं नर्मदा और ताप्ती रिवर्स के बीच में। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी ये कौन सी है? ये अनाईमुडी है, दोडा बेटा है, ये अमरकंटक है या फिर ये महेंद्रगिरी है। तो साउथ इंडिया की आपसे पूछा गया है सबसे ऊंची चोटी, तो क्या होगा इसका आंसर? अनाईमुडी, यानी कि ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि अरावली रेंजेस से रिलेटेड निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। ये गुजरात के पालनपुर से लेकर दिल्ली तक विस्तारित है, एकदम सही बात है। ठीक है, इसके बाद बात करें कि अलावरी जो अरावली रेंजेस हैं ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है, ये एकदम बात जो है वो इनकरेक्ट है। क्यों? कौन कौन से राज्यों से गुजरती है? एक तो आपका गुजरात है, इसके बाद राजस्थान है, हरियाणा है और दिल्ली है। इन चार से होकर गुजरती है, ना कि पांच राज्यों से। ठीक है, तो ये यहाँ पर एकदम इनकरेक्ट है। इसके बाद इसका निर्माण जो है प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था, एकदम सही बात है। सर्वोच्च चोटी कौन सी है? Guru Shikhar, this is also correct. अब जो यहाँ पर आप देखते हो ना, कई सारे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें तीन स्टेटमेंट ठीक होते हैं, तो उन तीनों स्टेटमेंट्स को याद रखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एग्जामिनेशन में सिंगल ऑप्शन वाले जो क्वेश्चन होते हैं उसमें आपसे ऐसा पूछा जा सकता है। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपसे आपसे पूछा गया है कि कोरी क्रीक ये कहाँ पर स्थित है? ये कच्छ की खाड़ी में लोकेटेड है, खंबात की खाड़ी में लोकेटेड है, कच्छ के लिटिल रण में लोकेटेड है, या फिर ये कच्छ के रण में लोकेटेड है। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी, यानी कि जो कोरी क्रीक है ये कहाँ पर लोकेटेड है आपका? कच्छ के रण में। चलिए इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हो इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है जो कि सुमेलित है। एक तरफ आपको ये छोटे छोटे से द्वीप के नाम दे रखे हैं और ये कहाँ पर लोकेटेड है ये आपको दिया हुआ है, और आपको बताना है कि कौन सा है जो कि सही सुमेलित नहीं है। सो व्यंत शिरोधर की बात करें तो ये दिया हुआ है कि ये खंबात की खाड़ी में है, पहला वाला ही यहाँ पर इनकरेक्ट है, आंसर हमारा यही होगा। बट अब कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए कि व्यंत शिरोधर ये कहाँ पर लोकेटेड है। ठीक है, ये आप लोगों से मेरा क्वेश्चन है। पिरम की बात करें तो खंबात की खाड़ी में लोकेटेड है, सही है। द्वारका की बात करें अरब सागर तट पर लोकेटेड है, सही बात है। दीव की बात करें तो काठियावाड़ तट पर ये लोकेटेड है, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए व्यंत शिरोधर के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं, कच्छ की खाड़ी में ही लोकेटेड है ये। ठीक है, मतलब मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था कि मुझे क्वेश्चन आपसे नहीं करना चाहिए था, ऑलरेडी मैंने इसको यहाँ पर एक्सप्लेन करा हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप है जो कि भारत और श्रीलंका के मध्य लोकेटेड है। अब ये एलिफेंटा द्वीप है, ये निकोबार है, ये रामेश्वरम है, या फिर ये सालसेत द्वीप है। कौन सा है जो कि भारत और श्रीलंका के मध्य लोकेटेड है? तो आई होप कि आप लोग एकदम सही समझ रहे हैं। इसका आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन सी, यानी कि रामेश्वरम। अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
सो, इस क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि एक द्वीप पर निर्मित भारत का जो बड़ा नगर है वो कौन सा है? वो पणजी है, रामेश्वरम है, ये आपका पोर्ट ब्लेयर है या फिर ये आपका मुंबई है। ठीक है, तो सही आंसर यहाँ पर हमारा क्या आएगा? मुंबई। अब मुंबई जो है ये कौन से द्वीप पर लोकेटेड है, किस पर बना हुआ है, ज़रा ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आंसर बहरहाल क्या होगा हमारा? ऑप्शन डी यानी कि मुंबई। अगला जो क्वेश्चन है इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। अब ये भटकल है, ये अर्नाला है, ये मिनिकाय है या फिर ये हेनरी है। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? ऑप्शन सी यानी कि मिनिकाय। ये जो है भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की कैटेगरी में आता है मिनिकाय। ठीक है, चलिए इसके बाद आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से भारत में कहाँ प्रवाल भित्तियाँ पाई नहीं जाती, कहाँ पर जो है कोरल रीफ्स नहीं पाई जाती? मन्नार की खाड़ी में, लक्षद्वीप में, मालवन महाराष्ट्र में या फिर ये आपका कैम्बे की खाड़ी है। तो सही आंसर क्या आएगा? ऑप्शन डी यानी कि कैम्बे की खाड़ी। यहाँ पर जो है कोरल रीफ्स नहीं पाई जाती, जबकि मन्नार की खाड़ी में, लक्षद्वीप में और जो आपका साल मालवन है महाराष्ट्र में, वहाँ पर जो है कोरल रीफ्स पाई जाती हैं। ठीक है, सो आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन डी यानी कि कैम्बे की खाड़ी। सो दोस्तों इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कितने क्वेश्चंस आप यहाँ पर कर पाए। जैसे जैसे आप लोगों का एंगेजमेंट बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस को मैं इंक्रीज़ करता चला जाऊँगा। अभी यहाँ पर 10 क्वेश्चन हमारे चल रहे हैं, इसके बाद विद एक्सप्लेनेशन ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ बढ़कर जो है हम 25 तक लेके जा सकते हैं, बशर्ते आप लोग चैनल के साथ जुड़ें और डेली बेसिस पर जो ये वीडियोज़ आ रहे हैं इनको ज़रूर देखें और कोई भी सजेशन, कोई भी फीडबैक हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you so much, have a nice day, bye bye.